नमस्कार, AjayaBharat के फेसबुक लाइव में आपका स्वागत है। इस वक्त jharkhand की राजनीति में mahagathbandhan में सीटों के बंटवारे को लेकर लगातार चारों तरफ से बयानबाजी हो रही है। एक तरफ दिल्ली में Congress के नेता jharkhand मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन के साथ मीटिंग करने के बाद ये बयान जारी कर देते हैं कि mahagathbandhan का फॉर्मूला तैयार हो गया है, लेकिन सीटों का फॉर्मूला कुछ दिन बाद सामने आएगा। और जैसे ही ये बयान दिल्ली में आता है और उसके बाद jharkhand के तमाम खास करके जो स्थानीय पार्टी हैं और क्षेत्रीय पार्टी हैं, उनकी ओर से भी बयानबाजी शुरू हो जाता है और सीटों को लेकर दावेदारी शुरू हो जाती है। पूरा मामला कहीं ना कहीं कुछ सीट है जिसे लेकर फंसता हुआ नजर आ रहा है और तमाम अलग-अलग दल अपने-अपने दावे कर रहे हैं। एक तरफ godda सीट को लेकर जिस तरह से सबसे ज्यादा जीच मचा हुआ है पूरे mahagathbandhan में, Congress और jharkhand विकास मोर्चा आमने सामने है, वैसे में राजद की जो प्रदेश अध्यक्ष है अन्नपूर्णा देवी, उन्होंने भी तीन सीट का दावा कर दिया है। चतरा और पलामू के साथ साथ कोडरमा का भी दावा राजद की ओर से किया जा रहा है, लेकिन godda सीट को लेकर जिस तरह से जीच मचा हुआ है उस पर राजद क्या सोचती है ये भी एक मायने रखता है, क्योंकि godda में भी राजद का एक अपना जनाधार है। वहां पर पूर्व विधायक जो संजय यादव हैं उनका एक जनाधार है और प्रदीप यादव जिस तरह से दावे कर रहे हैं वो आ, उनके साथ राजद क्या किस तरह से खड़ा होता है, उसका क्या स्टैंड है, ये मायने रखता है। हमारे साथ हमारे वरिष्ठ सहयोगी नीलू श्रीवास्तव सर हैं, उनसे बात करते हैं। सर, जिस तरह से mahagathbandhan को लेकर jharkhand में तस्वीरें हैं, एक तरफ godda सीट की ही बात करें तो Congress अपने स्टैंड पर कायम है, jharkhand विकास मोर्चा अपने स्टैंड पर कायम है। दूसरी तरफ Congress के प्रभारी आरपीएन सिंह का बयान आता है कि mahagathbandhan किसी भी हालत में होगा। बाबूलाल मरांडी जो jharkhand विकास मोर्चा के सुप्रीमो है वो कहते हैं कि ये mahagathbandhan बनेगा लेकिन हम godda सीट गंवाने के लिए तैयार नहीं है। तो क्या लगता है क्या होगा और राजद के हिसाब से godda सीट किसके खाते में जाना चाहिए या फिर राज, राजद का जो सॉफ्ट कॉर्नर है वो किसके तरफ?
देखिए सनी, स्पष्ट है कि जो जितने भी mahagathbandhan के कर्णधार हैं उनको कुछ बात बिल्कुल स्पष्ट करनी चाहिए। जिसे लोग अभी बार बार बयान आ रहा है कि नहीं कहीं सीटों को लेकर के कोई मतभेद नहीं है, लेकिन जो भी कर्णधार हैं उनको दो तीन बातों का ध्यान रखना चाहिए। अब अगर मान लीजिए पहले आपने godda की चर्चा की, तो godda में प्रदीप यादव जी जो हैं वो जेवीएम के प्रत्याशी हैं, वहां पर RJD का कोई विरोध नहीं है। और सही मायने में अगर हमारी जो बात हुई है, जो जो सूत्र हमें बताते हैं, उसमें RJD के सुप्रीमो Lalu प्रसाद यादव जी की भी इच्छा है कि वहां पर प्रदीप यादव ही लड़ें, क्योंकि आने वाले समय में, क्योंकि इस चुनाव को देखिए, लोकसभा चुनाव को थोड़ा विधानसभा और आगे बढ़ के भी देखिए, विधानसभा चुनाव को भी ध्यान में रख के देखिए, आने वाले समय में जो Lalu Yadav जी रांची में है यहाँ पर अभी, तो उनका विधानसभा चुनाव को लेकर के भी उनके दिमाग में कुछ न कुछ गणित पक रहा है, तो वो आप चाहते हैं कि प्रदीप यादव वहां से चुनाव लड़ें। और वो हो सकता है कि आने वाले समय में RJD का भी एक बहुत बड़ा एक आधार बन जाए वो तो Lalu Yadav जी बहुत दूर की कौड़ी इसमें खेल रहे हैं।
तो आपको क्या लगता है कि लालू प्रसाद यादव रिम्स के जिस तरह से पेइंग वार्ड में है और हर शनिवार तमाम नेता उनसे मिलने जाते हैं अलग अलग पार्टी के, तो लोकसभा चुनाव के बहाने विधानसभा चुनाव को लेकर एक अंडर करंट तैयार कर रहे हैं लालू प्रसाद यादव, ताकि अगली जो सरकार बने उसमें राजद की प्रमुख भूमिका हो जाए।
बिल्कुल, Lalu Yadav जी यहाँ रिम्स में बैठे बैठे यहाँ पर ऐसे 15-20 सीटें हैं जिस पर उनकी निगाहें हैं, क्योंकि वो आने वाले समय में और जो विधानसभा के बाद जो चुनाव बनेगी उसमें राजद की महत्वपूर्ण भूमिका हो, निर्णायक भूमिका हो, इसकी भी योजना बन रही है। इसलिए भी वो ला, Lalu Yadav जी चाहते हैं कि प्रदीप यादव जी godda से चुनाव लड़ें। तो वहां पर मुझे लगता है कि प्रदीप यादव जी के मामले में RJD सुप्रीमो की जो एक खामोशी है, मौन स्वीकृति है, वो वहां पर प्रदीप यादव जी के लिए उनकी मौन स्वीकृति है। तो एक mahagathbandhan का जो लोग बोलते हैं कि नहीं कहीं पेच फंसा नहीं हुआ, पेच ज्यादा नहीं फंसा है क्योंकि यहाँ पर Lalu Yadav जी की मौन स्वीकृति है प्रदीप यादव जी के लिए।
लालू प्रसाद यादव की प्रदीप यादव या फिर झारखंड विकास मोर्चा की तरफ सॉफ्ट कॉर्नर का कारण क्या हो सकता है?
जैसे कि प्रदीप यादव जी का पहले भी Lalu Yadav जी के प्रति थोड़ा झुकाव रहा है, दोनों में थोड़े संबंध भी मधुर रहे हैं, कई कारण हो सकते हैं, कोई आत्मीय संबंध भी है, कोई व्यक्तिगत संबंध भी हो सकता है। और Lalu Yadav जी उनको jharkhand में एक आधार देने के लिए एक कुछ योजना उनके मन में है, इसलिए भी मौन स्वीकृति है। godda में प्रदीप
अच्छा, संजय यादव, प्रदीप यादव, संजय यादव जो राजद के उम्मीदवार रहे हैं कई बार godda से, जब प्रदीप यादव लोकसभा का जब उपचुनाव हुआ था लड़ रहे थे, तो उस समय संजय यादव प्रदीप यादव को सपोर्ट किए थे, प्रदीप यादव संजय यादव को, तो वो रिश्ता लगता है कि इस लोकसभा चुनाव में फिर से दोहराने जा रहा है।
तो वो रिश्ता संजय और प्रदीप यादव जी का नहीं था, ये Lalu Yadav जी की ही प्रेरणा से ये सब चल रहा था। तो आप समझ सकते हैं जब उस समय ऐसा हुआ था तो अभी Lalu Yadav जी की जो मौन स्वीकृति है वो कितना मायने रखता है। अब आ जाते हैं हम लोग इधर पलामू और चतरा की ओर। तो जो जितने भी mahagathbandhan के जो कर्णधार हैं उनको स्पष्ट समझ लेना चाहिए, जो अभी बयान दे रहे हैं कि हम इसे सुलझा लेंगे, इसे सुलझा लेंगे, यह पेच mahagathbandhan का पेच तब तक नहीं सुलझ सकता है जबकि पलामू और चतरा यह दोनों सीटें RJD के खेमे में नहीं चला जाए। RJD की के खाते में ये दोनों सीटें जाएंगी तभी mahagathbandhan ये बरकरार रहेगा। मैंने पहले भी कहा था कि ये mahagathbandhan अंतिम नहीं है। ये उस दिन भी हमने यही तर्क दिया था कि चतरा सीट और पलामू सीट RJD को नहीं मिल, आ, मिलती है तो किसी भी कीमत पर यह गठबंधन की जो पेच है वो खुल ही नहीं सकती है। तो जो भी गठबंधन के कर्णधार हैं उसको इस रूप में देख लें कि RJD के खाते में पलामू और चतरा यह दोनों सीटें जानी चाहिए। देखिए कोडरमा की सीट को लेकर के RJD भी बहुत, क्योंकि बाबूलाल जी के प्रति सबको सम्मान है, तो कोडरमा सीट पर दबाव सिर्फ इसलिए बनाया जा रहा है ताकि चतरा की सीट और पलामू की सीट पर जेवीएम अपना दावा कम करे, क्योंकि वो पार्टी के सुप्रीमो है। तो इतना तो देखिए Lalu Yadav जी भी सम्मान करते हैं बाबूलाल जी का, लेकिन बाबूलाल जी को भी यह देखना पड़ेगा कि जब उधर से सम्मान की बात आ रही है तो पलामू और चतरा यह दोनों सीटें उन्हें RJD के लिए छोड़नी पड़ेगी, तभी यह महागठबंधन महागठबंधन का जो असली स्वरूप है, जिस जो सियासी आकार लोग समझ रहे हैं, उस वो सियासी आकार को ग्रहण कर पाएगा, अन्यथा बिल्कुल नहीं हो पाएगा।
लेकिन जिस तरह से इस महागठबंधन के स्वरूप को आकार देने में तमाम बड़े नेता लगे हैं, चाहे वो Congress के प्रभारी आरपीएन सिंह हो, हेमंत सोरेन हो, वहां से मीटिंग होने के बाद अभी इस शनिवार जो मुलाकात होनी थी उसमें Lalu प्रसाद यादव से कोई नेता मुलाकात करने नहीं गए। तो क्या लगता है कि राजद जिस तरह से दावा कर रही है तीनों सीट पर, उसमें अहमियत दी जाएगी राजद को?
राजद को आप अहमियत नहीं दीजिएगा तो गठबंधन का आकार ग्रहण कहाँ से करेगा? जो आप जिस महागठबंधन की आप बात कर रहे हैं, इसका मतलब कि आप उसको आप, आप पूरी तरह से खारिज करेंगे तो फिर महागठबंधन का कोई मतलब ही नहीं है। तो इसलिए इन दो सीटों पर अगर आप RJD को के दावे को मान लिया जाता है, तभी यह महागठबंधन अपने वास्तविक स्वरूप को, जिस तरह से जो Congress, जेबीएम, RJD, ये लोग जो मिलकर के जो गठबंधन, झारखंड मुक्ति मोर्चा, ये जो बना रहे हैं गठबंधन, तभी यह गठबंधन अपने रूप को धारण करेगा। और नहीं तो Congress और जेबीएम और झारखंड मुक्ति मोर्चा, इसी का महागठबंधन बनकर रह जाएगा। उसके बाद फिर लड़ते रहिए चुनाव। और एक चीज जान लीजिए कि महागठबंधन के बगैर अगर चुनाव नहीं होता है तो ये RJD को शामिल किए बगैर तो फिर आप देखते रहिए, पिछले पिछले चुनाव का नतीजा झेलने के लिए तैयार रहिए। फिर महागठबंधन जो बीजेपी के खिलाफ में जो जिस महागठबंधन को खड़ा किया गया है उसका कोई मानी नहीं रखता है। आप लड़ जाइए आपस में और फिर बीजेपी का, को, के लिए मैदान छोड़ दीजिए, फिर महागठबंधन का कोई मतलब नहीं है। अगर सचमुच में महागठबंधन बीजेपी को किनारे करना चाहता है तो चतरा पलामू सीट RJD के लिए और godda सीट जेवीएम के लिए छोड़ना पड़ेगा।
तो अभी जो तमाम नेताओं का बयान आ रहा है कि ये महागठबंधन होना चाहिए, चूंकि बीजेपी के खिलाफ महागठबंधन होना जरूरी है, बीजेपी को सत्ता से बेदखल करना जरूरी है, लेकिन सीटों को लेकर जो पेच फंसा है और खास करके कुछ चुनिंदा सीटों को लेकर अभी जो अजीत बरकरार है, उसमें क्या लगता है कि जिस तरह से बाबूलाल मरांडी भी डेट दे चुके हैं कि 28 फरवरी के बाद वो निर्णय लेंगे, तो क्या लगता है कि इस दौरान मामला कुछ सुलझ सकता है? क्योंकि कल गिरिडीह में जब बाबूलाल मरांडी थे तो Congress के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर अजय कुमार, आरपीएन सिंह, तमाम लोग गए, उनसे बातें हुई, लेकिन बात कुछ बन नहीं पा रही।
देखिए, सियासत में गिव एंड टेक, खोना और पाना, ये सब लगा रहता है। आप जब कुछ त्याग करेंगे तभी आप बड़े बन पाएंगे, तो बड़े बनने के लिए आपको तो कुछ त्याग करना पड़ेगा। अगर आप त्याग नहीं करते हैं फिर काहे का बड़ा। और सबसे बड़ी बात है कि अगर ये इस, इस दावे और प्रतिदावे को तर्क के आधार पर अगर आप नहीं मानते हैं तो फिर महागठबंधन का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। और आप जिस उद्देश्य के लिए बीजेपी के खिलाफ में एक मोर्चा आप बनाए हैं, फिर आप उस उद्देश्य में सफल नहीं हो पाएंगे, फिर महागठबंधन का कोई मतलब नहीं है। तो अगर बीजेपी को के खिलाफ में सचमुच में एकदम हृदय से अगर चाहते हैं कि बीजेपी को हम यहाँ से विदा कर दें, तो महागठबंधन का जो स्वरूप है तर्क के आधार पर दावों को स्वीकार करिए और जो चतरा और पलामू जेवीएम के खाते में जाए, godda चतरा और पलामू RJD के खेत खाते में जाए और godda जेवीएम के खाते में जाए, महागठबंधन अपने वास्तविक स्वरूप में ग्रहण कर लेगा और फिर महागठबंधन का की जो कल्पना है बीजेपी के खिलाफ में मोर्चाबंदी का, वो सफल हो पाएगा।
मतलब तस्वीर में भले ये सामने दिख रही हो कि झारखंड विकास मोर्चा और Congress को लेकर godda सीट पर जीत मचा हुआ है, लेकिन राजद को भी इग्नोर नहीं किया जा सकता है और राजद अहम भूमिका में लोकसभा चुनाव में और आगामी जो विधानसभा चुनाव होने उसमें भी आ सकती है। इसलिए इन तीनों सीट पर खास करके राजद जिस पर दावा कर रही है उस पर भी विचार करना चाहिए। और आपने ये भी कहा कि godda सीट में राजद का सॉफ्ट कॉर्नर हो सकता है, तो अब चूंकि जो निर्णय लेना है तमाम बड़े नेताओं को सीटों को लेकर, तो उसमें क्या लगता है कि इन दोनों बातों की अहमियत होगी और इससे फिर Congress कहीं राजद के खिलाफ तो नहीं हो जाएगी जब godda में झारखंड विकास मोर्चा के प्रति सॉफ्ट कॉर्नर होगा राजद का?
बिल्कुल। देखिए, ये जो हम यहाँ पर हम लोग चर्चा करते हैं, स्टूडियो में चर्चा करते हैं, तो ये हम लोग को कहीं से ब्रह्म ज्ञान तो मिलता नहीं है। हमें जो फील्ड में जो जो फील्ड से जो फीडबैक मिलता है उसी के आधार पर हम लोग एक लोगों के बीच में तथ्य को रखते हैं। तो लोगों के बीच की ये भावना है जिसको हम लोगों के बीच में पहुंचा रहे हैं। तो तथ्य तो यही है कि अगर इन शर्तों को, इन स्थितियों को स्वीकार किया गया तो महागठबंधन अपने लक्ष्य में सफल हो पाएगा।
तो बिल्कुल आपने सुना, हमारे सहयोगी वरिष्ठ सहयोगी थे नीलू सर, जिन्होंने साफ तौर पर बताया कि भले ही सामने ये दिख रहा हो कि झारखंड विकास मोर्चा और Congress के बीच godda सीट को लेकर जीत मचा हो या फिर पेंच फंस रहा हो, लेकिन राजद को भी हल्के में लेना आसान नहीं होगा, क्योंकि जिस तरह से Lalu प्रसाद यादव रांची के रिम्स में रहते हुए एक रणनीति के तैयार रणनीति तैयार कर आगे बढ़ रहे धीरे धीरे, और न सिर्फ लोकसभा बल्कि विधानसभा चुनाव को लेकर भी एक अंडर करंट तैयार कर रहे हैं, उस हिसाब से राजद को इग्नोर करना सही नहीं होगा। राजद जिस तरह से तीन सीट पर दावा कर रही है और कहीं ना कहीं godda सीट पर राजद का सॉफ्ट कॉर्नर दिख रहा है, तो तमाम बातों को देखते हुए कहा जा सकता है कि राजद को हल्के में लेना महागठबंधन की रणनीति तैयार कर रहे नेताओं के लिए आसान नहीं होगा। इसी तरह आप हमारे Facebook पेज से जुड़े रहिए और आपको यदि ये वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, Like कीजिए और कमेंट कीजिए। नमस्कार।